सर, एक तरफ अमानतुल्लाह खान, दूसरी तरफ दुर्गेश पाठक को भी ED ने अब समन भेजा है, उनसे भी पूछताछ की जा रही है। इससे पहले रेड मारी भी हो चुकी है। एक के बाद एक aam aadmi party सरकार के नेता के ऊपर केंद्रीय एजेंसियों का शिकंजा कस रहा है और वहीं दूसरी तरफ arvind kejriwal जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, एक तरफ वो ये कहते हैं कि हमने पेपर देख देख के भर्तियाँ की हैं। arvind kejriwal खुले कानून के अफसर होते हुए भी वो क्यों आखिरकार कानून को नहीं मानते हैं?
देखिए, arvind kejriwal ऑफिसर रहे थे, जब भी रहे थे, जो भी किया वो तो पुरानी बातें हैं। उसके बाद हम पिछले 10, 12, 15 साल से देख रहे हैं कि इन्होंने जनता को, सबसे पहले अन्ना हजारे को कैसे मूर्ख बनाया, दिल्ली की जनता को कैसे मूर्ख बनाया, अभी पंजाब की जनता को मूर्ख बना रहे हैं, धोखेबाजी का काम कर रहे हैं। वहाँ पर खुलेआम चोरी होती है, पैसे लेकर लोगों को, जो क्रिमिनल्स हैं उनको एमएलए बनाया जाता है और उनको टिकट दिया जाता है, और जब वो पकड़े जाते हैं क्रिमिनल्स तो ये कहते हैं कि हमें राजनीतिक रूप से परेशान किया जा रहा है, केंद्र सरकार हमें परेशान कर रही है। अरे केंद्र सरकार ने क्या आपको कहा था कि आप गलत लोगों को पैसे लेकर अपॉइंट करो, आप घपला करो, आप चोरी करो, आप दलाली करो, शराब की दलाली करो? आपके मंत्री ED के जाल में आए हैं क्योंकि वो हवाला का पैसा, मनी लॉन्ड्रिंग का काम कर रहे थे। तो ये सब चीज़ें एक तरफ है, ये सबसे पहले ये अपने आप को साफ राजनीति करने वाला बताकर लोगों की आंखों में धूल झोंक कर रहे हैं, निरंतर झोंक रहे हैं। और ये दिल्ली का दुर्भाग्य है कि ऐसे मुख्यमंत्री से पाला पड़ा है जो लगातार गलत हरकतें कर रहा है और दिल्ली के लोगों को लगातार मूर्ख बना रहा है।
दुर्गेश पाठक को आज ED ने अगर समन किया है तो दिल्ली के डिप्टी सीएम Manish Sisodia जो खुद CBI की जांच के घेरे में है, वो ये कह रहे हैं कि ये अगर दुर्गेश पाठक को समन भेजा गया है तो इसका संबंध शराब पॉलिसी से है या फिर आने वाले एमसीडी चुनाव से, क्योंकि दुर्गेश पाठक को हमने एमसीडी चुनाव का प्रभारी बनाया है, चुनाव प्रभारी।
देखिए, चुनाव प्रभारी बनाना आप किसी को भी बना सकते हैं और चूँकि ये लोग बहुत धूर्त हैं, इनको पहले से पता होता है कि ये दुर्गेश पाठक इन केसों में इन, इन्वॉल्व हैं, संलिप्त हैं और ये पकड़े जाएंगे। जब भी जांच होगी तो वो आकर सामने कहना शुरू कर देते हैं कि चूंकि हमने एमसीडी चुनाव का प्रभारी बनाया है इसलिए इनको परेशान किया जा रहा है। अरे भाई, आपके लोगों ने घपला किया है, क्राइम किया है, दलाली का पैसा लिया है, मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, तो वो ऑन रिकॉर्ड है सारी चीज़ें, उसको आप कैसे मिटा सकते हैं? हमारी एजेंसियां जो भी है, ED है, एसीबी है, वो सारी चीज़ों को ऑन रिकॉर्ड पहले जांच करती है, गहन छानबीन होती है, तब जाकर किसी के यहाँ नो, नोटिस भेजा जाता है या किसी के यहाँ रेड की जाती है। तो Manish Sisodia के मुंह से ये बात शोभा नहीं देती, जो पहले ही हजारों करोड़ की दलाली खा चुके हैं शराब के ठेकेदारों से, और शराब की नीति को उन्होंने बदल के लोगों के साथ मिल के दिल्ली के लोगों का पैसा लूटा, सरकार का खजाना लूटा, और अब जब पकड़े गए हैं तो पुरानी सरकारी नीति दिल्ली की लागू शराब की जो सरकारी नीति थी वो लागू कर दी गई है, वो चल रही है। जितने भी प्राइवेट दुकान इन्होंने खोले थे वो सब बंद हो गए हैं, सारी लूटपाट बंद हो गई है। दिल्ली की जनता को इसमें कोई भी कहीं से कोई रिलीफ नहीं मिला। ये तो सारा पैसा इन्होंने अपनी जेब में डाल लिया, अपने आसपास के लोगों को डाल दिया, दे दिया और हवाला में गायब कर दिया। तो इस तरह ये पूरा गैंग की तरह ये ऑपरेट कर रहे हैं और सब लोग इन्वॉल्व हैं। ये सीधा दिखाई दे रहा है, सबको दिखाई दे रहा है। जिस आदमी को जरा सा भी सोचने का मौका मिलेगा, जरा सा भी समझने का मिलेगा मौका मिलेगा, वो बिल्कुल आराम से समझ जाएगा कि ये किस तरह का घपला कर रहे हैं, किस तरह इन्होंने पैसे की हेराफेरी की है और किस तरह इन्होंने क्राइम किया है। तो इनके खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए, उनको सज़ा भी मिलनी ही चाहिए।
सर, इसी पूरे मामले में जैसे कि अभी शराब घोटाला जो हुआ है दिल्ली में, इसी पूरे मामले को लेकर दिल्ली के स्वास्थ्य मिनिस्टर सत्येंद्र जैन से भी ED ने जेल में जाकर पूछताछ की है। अगर इसी पूरे मामले को लेकर और रेड मारी को लेकर आज अगर दुर्गेश पाठक से पूछताछ की जा रही है तो इतनी ज़्यादा खलबली क्यों है आखिरकार aam aadmi party सरकार में? जांच को लेकर ही खलबली है।
देखिए, एक पुरानी कहावत है, चोर की दाढ़ी में तिनका। तो जब तक इनको पता नहीं है कि पोल खुल जाएगी, जब सख्ताई से इनसे पूछताछ होगी, तो एमएलए हो या कुछ भी हो, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं वो जानती हैं कि बात को कैसे निकलवाया जाए, कैसे एविडेंस से कन्फ्रंट कराया जाए, कैसे दूसरे गवाहों के सामने बैठाकर पूछताछ की जाए और कैसे जो इन्होंने झूठ बोला है उसको इनके सामने लाकर दिखाया जाए। तो इन सब चीज़ों से ये डर रहे हैं, ये समझ रहे हैं कि हमारी पोल पट्टी खुल जाएगी, इसलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। और दुर्गेश पाठक को अगर बुलाया गया है तो उनको सबसे पहले पब्लिक डोमेन में आकर सारी बातें, अपने सारे बैंक अकाउंट, अपना सारा ट्रांजैक्शन, अपनी सारी प्रॉपर्टीज़, सब कुछ खुलेआम डिक्लेयर कर देना चाहिए, जिसका कि दावा इनके मुख्यमंत्री पहले चुनाव से पहले करते थे। तो उनको ये सब खोल के सामने दिखा देना चाहिए, मीडिया को बता देना चाहिए। वो करने की बजाय अब ये लुका छिपी का खेल कर रहे हैं। तो हमारे देश का कानून इतना पंगु नहीं है, हमारे देश का कानून इतना सख्त है, इतना जो एजेंसीज हैं वो इसको इस तरह से इन्फोर्स करेंगे कि इनको पसीने आ जाएंगे। और चूंकि ये लोग क्रिमिनल हैं, इस इन्होंने क्रिमिनल गतिविधि की है, तो इनके खिलाफ ये कार्रवाई भी होनी चाहिए और इनको सज़ा भी होनी ही चाहिए।
सर, जिस तरीके से दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal कहते हैं कि हमने पेपरों को देखकर लोगों को अपनी पार्टी में लिया है, हमारी पार्टी जो है वो कट्टर ईमानदार है। ज़्यादातर जो ये काम है वो तो चुनाव आयोग का है कि कौन कट्टर है और पेपर देखने का काम तमाम जो है वो चुनाव आयोग का है, पर aam aadmi party सरकार जो है वो खुद ही सारे काम कर लेती है। जो इस तरीके के लोग हैं, पार्टियाँ हैं, क्या इस इन चीज़ों के लिए कोई लॉ है, कानून है?
देखिए, इन चीज़ों के लिए कोई कानून नहीं है। arvind kejriwal सब जानते हैं, इस चीज़ को समझते हैं, इसीलिए लोगों की आंखों में धूल झोंकते हैं। अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा कि इन्होंने विधानसभा में एक समर्थन प्रस्ताव लाया और विश्वास मत जीतने का ढोंग किया। जब आपकी पार्टी मेजॉरिटी में है तो अविश्वास ही तो पास कराया जा सकता है, विश्वास तो है ही। क्या आपके एमएलए आपके विप के अगेंस्ट वोट देंगे? अगर ऐसा होता तो बहुत सारी सरकारें गिर जाती, ऐसा नहीं हो सकता, कानूनी रूप से ये नहीं है। इसलिए ऐसी मनगढ़ंत, बेबुनियाद और नाटक वाली बातें ये करते हैं। और ये कुल मिलाकर देखा जाए तो हमारी जो दिल्ली की जनता ने इनके ऊपर जो विश्वास जताया, इनको वोट दिया है कि आप दिल्ली में सुधार करो, जो रोड हैं उनको ठीक कराओ, दिल्ली में स्कूलों को ठीक कराओ, कॉलेज खोलो, और जो भ्रष्टाचार दिल्ली सरकार में हर जगह पे फैला हुआ है, हर जगह दलाली ली जाती है, उसको बंद कराओ। उसको कराने की जगह ये अब क्या हुआ है कि इन्होंने बोला कि हम तो साफ़ सुथरे चुने लोग लेकर आ रहे हैं, और अब इनके मंत्री ही दलाली सीधी लेने लगे हैं। छोटे मोटे दलालों को इन्होंने बंद कर दिया, अपने पार्टी के कैडर को वहाँ लगाकर एक मल्टी लेवल मार्केटिंग का सिंडिकेट चला रहे हैं। राजनीति में भी वही मॉडल लगाकर, और मंत्री जी अब सीधे पैसे ले रहे हैं। ये अगर ऐसा नहीं होता तो इनके दो दो तीन तीन मंत्री जेल में बैठे हैं, ED के जाल में फंसे हुए हैं, और प्राइमा फेसाई दिखाई दे रहा है कि ये लोग क्या करते हुए पकड़े गए हैं, कितने हज़ार करोड़ का इन्होंने घपला किया है, ये सब सब दिखाई दे रहा है। तो ऐसी बातें इनके मुंह से शोभा नहीं देती, इनको ये सब चीज़ें बहुत हद तक चलेंगी नहीं, बहुत आगे तक चलेंगी नहीं। इनको इससे अच्छा जो भी स्पष्ट बातें हैं वो सब सामने जनता के सामने साफ साफ बता देना चाहिए।
दिल्ली में आबकारी नीति का जो शराब घोटाला हुआ है, इसको लेकर Manish Sisodia के ऊपर जहां एक तरफ जांच चल रही है, तमाम स्टिंग ऑपरेशन भी सामने आए हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal कहते हैं कि स्टिंग ऑपरेशन और आरोप सही हैं तो Manish Sisodia को गिरफ्तार कर लो, और कभी कहते हैं कि Manish Sisodia के घर पर जांच की वजह से, छापेमारी की वजह से हमारा जो परसेंटेज है वो गुजरात में बढ़ा है और गिरफ्तारी से ये छः प्रतिशत और बढ़ जाएगा।
देखिए, ये मनगढ़ंत बातें करते हैं। पहले भी इन्होंने दिल्ली में भी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का जो सर्वे करके जो फेक क्लेम किया था, उसके बाद जो उनकी जो हेड थी वो रिज़ाइन करके उसने कैसे बोला कि कैसे इन्होंने टेम्पर किया है, ये सब बातें इनके सबको पता है, हमको आपको सबको पता है। तो ये बेकार की बकवास करते हैं। और जहाँ तक बात है रेड की, तो रेड तो होगी ही। अरेस्ट कब करना है, क्या करना है, ये आप जांच एजेंसी पर छोड़ दीजिए। और अगर आपको अगर ऐसा लगता है, आप तो नेम एक्यूज्ड हैं, Manish Sisodia साहब के नाम से एफआईआर कराई गई है, तो वो जाकर कोर्ट में सरेंडर की एप्लीकेशन लगाकर सरेंडर कर दे कि हाँ जी मैं पेश हो रहा हूँ और मुझे जांच के लिए कस्टडी में ले लिया जाए और जो भी आप पूछेंगे मैं उसके साथ सहयोग करूँगा, तब तो कोई बात बनती है। उसको डाइवर्ट करने के लिए इधर उधर की बातें कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं, और पता नहीं कहाँ से ये फिगर ले आए हैं कि छः परसेंट इनका गुजरात में वोट बढ़ गया है। ये गुजरात के लोगों की आंखों में भी धूल झोंकने की तैयारी कर रहे हैं। वहाँ भी ये जो भी बातें बोल रहे हैं, जो भी गतिविधि वहाँ कर रहे हैं, वो दिखाई दे रहा है कि जैसे दिल्ली में जनता को इन्होंने मूर्ख बनाया, पंजाब में मूर्ख बनाया, और अब वो गुजरात में मूर्ख बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो ये सब बहुत ज़्यादा लंबा चलने वाला नहीं है। भारत की जनता जो डेमोक्रेसी में मैच्योर हो चुकी है, समझ चुकी है, तो ये बहुत ज़्यादा दिन इनका चलने वाला नहीं है। इनका भांडा बहुत तेज़ी से फूटेगा भी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।